हेलो दोस्तों मैं हूँ आपकी दोस्त निभी और आपका स्वागत है मेरे जिना में तो अगर आपका वच्छा भी इसी तरह तो अगर आप बचला कमजोर है तो आप उसे इसा क्या खिलाएं जिससे कि वो स्वस्त हैल्दी और मोटा बनी सभी माय जिनकी बच्छे कंजोर होते हैं वो यह सोच के परिसान रहते हैं कि मैं इसे क्याद हूँ जो मेरे बच्छे के चरिक लग सके तो दोस्तो उससे पहले में बताना चाहूँगी कि अगर आपका सिसू 6 माह से चोटा है तो आप उसो पॉली ब्रेश के लिए कराएं क्योंकि मा का दोस्तो बच्छे के लिए अम्रत के समान होता है परन्तो अगर आपका सिसू 6 माह से बढ़ा है तो यह वीडियो आपके बहुत काम आने वाली है मैं इसना कुछ एटी टिप बताऊंगी जिने फॉलो करके आप अपनी बच्छे के बजन बढ़ाने में जरूर काम्याम होगी तो टिप नम्मर वन केला या केला का सेख एनर्जी का बैचिन दूद केला है कमजूर बच्छों के लिए या बिहर फायदेमन्द होता है केले का सेख या दूद और केला बच्छे को गलाने में बच्छे के बजन में बढ़ने में ब्रदी होती है तिप नम्मर टू सकरकंद सकरकंद बजन बढ़ाने में बहुत सही माना जाता है कमजूर बच्चों को इसका हल्वा वाखुवाल कर दूद में मिलाकर खिलाया जा सकता है सकरकंग फाइवर, पोटेसियम, विटामिक A, B और C से बरपूर होता है जो बच्चों की बज़र बढानी में अधिक मदब करता है टिप नमर 3 खीली और मक्कन कमजूर बच्चों की यह मक्कन खिलाना चाहिए जो पैट से बरपूर होता है इन्हें दाल में डाल कर या रोटी लगा कर खिलाया जा सकता है टिप नमर 4 मलाई वाला दूद कमजूर बच्चों की बज़र को बढाने के लिए बाजार में उपलवत फुल क्रीम मिल्क जैसे अमूल, ताजा, नमस्टे, इंडिया, पराज, घ्यान, आगी मिल्क बच्चों को पिलाने से बज़र बढाने में मदद करता है अगर बच्चा दूद पीने के लिए मना करे तो स्मूदी या चौकलेट पावलोल मिक्स करके बच्चे को पिलाया जाया सकता है मलाई बाला तो बच्चे का बज़र बढाने के लिए रखी माना जाता है तोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो पर आगे भी ऐसी वीडियो देखते रहने के लिए और मुझे जुड़े रहने के लिए मेरे चैन को लाइक कीजिए, सेर कीजिए और सब्सक्राब करना ना भूलिए ठैक्स पर वाचिंग माई वीडियो